हाँ जी, <clears throat> गुड इवनिंग। तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का हम लोगों ने एक तो वो किया, रिवीजन पूरा कंप्लीट किया, थोड़ा सा फास्ट चलना ज़रूरी था। और सर इसके अलावा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का लाइव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी किया। और क्योंकि आपकी डिमांड है सर डेली एमसीक्यूज एक घंटे का कम से कम करवा दिया करूँ, तो बात सही है, मैं डेली एमसीक्यूज लेकर आऊँगा। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अभी ख़त्म नहीं हुआ, कल ख़त्म हो जाए, कल लाइव क्लास रहेगी। ओके, तो सर म्यूचुअल फंड क्या पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के बाद करना चाहिए? हाँ जी, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पहले हो जाना चाहिए म्यूचुअल फंड से पहले, इसलिए मैं सलाह दे रहा हूँ। अगर, अगर हो सकता है तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के बाद म्यूचुअल फंड करना चाहिए आपको। अगर नहीं भी होता है, दो चार चैप्टर बाद में भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, पर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पहले होना चाहिए आपका। टोटल भी म्यूचुअल फंड का सर ये कितने घंटे का क्लास जाएगा? बड़ी मुश्किल से दो ढाई घंटे का क्लास, छोटा सा चैप्टर है, बड़ी मुश्किल से दो ढाई घंटे का क्लास, मतलब सर एक ही पार्ट में हो जाएगा? नहीं, करूंगा तो मैं हर चैप्टर दो ही पार्ट में रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करूंगा। अब आपकी मर्जी, आप एक साथ देख लीजिए। एक्चुअली ना दो ढाई तीन घंटे एक साथ वीडियो देखना आपके लिए भी इफेक्टिव नहीं है, सीधी सी मैं आपको बात बता रहा हूँ। ओके सर, स्टार्ट करें म्यूचुअल फंड। यस, जैसा पोर्टफोलियो में था वैसा इसमें भी है। हर क्वेश्चन में मैंने आपके AFM मॉड्यूल का रेफरेंस दे रखा है, आप वैसे भी कर सकते हो, ठीक है। और म्यूचुअल फंड किसी भी हालत में छोड़ के नहीं जाना, क्योंकि इससे किसी भी हालत में एक क्वेश्चन आता ही आता है, तो प्लीज करना। ओके सर, तो म्यूचुअल फंड में हमें क्या डिस्कस करना था? अगर मैं कहूं कि म्यूचुअल फंड आठ से सोलह नंबर, मतलब सर कभी-कभी दो क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, हाँ जी, पर एक क्वेश्चन तो आता ही है, तो आठ नंबर क्या बुरे है यार। तो सर टोटल मिलाकर हमने इसको पांच पार्ट में डिवाइड किया। सर पहले के रिवीजन वीडियो देख सकते हो कि हाँ, लेकिन उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस नए वाले कवर नहीं है, ये देख लो। एक ही बात, अगर पहले के देख लिया तो अलग बात है, अगर पहले के रिवीजन वीडियो नहीं देखा तो आप ये देख सकते हो। एनएवी कैलकुलेशन करना है, रिटर्न कैलकुलेशन करना है, एक हेज फंड करना है जिसका एक क्वेश्चन है, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए ये वाला टॉपिक हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन। इसमें हम लोग, अ, शार्प रेशियो, हाँ सर याद आ रहा शार्प रेशियो, ये सब पढ़ेंगे। एक क्वेश्चन में मैंने करवाया भी था पोर्टफोलियो मैनेजमेंट।
और रेसिडुअल में क्या पढ़ेंगे सर? ट्रैकिंग एरर करके एक टॉपिक है, वो भी मैं आपको रिवीजन में के साथ साथ करवाऊंगा ही करवाऊंगा। और ट्रैकिंग एरर के अलावा सर और कुछ चीज़ है क्या? फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल, वो भी मैं रिवीजन में करवा दूंगा। मतलब सर रेसिडुअल इंपॉर्टेंट है, हाँ जी, लेकिन अगर मैं कहूँ इनमें बहुत कम क्वेश्चंस है, हाँ। जो टाइम लगेगा वो किस में लगेगा सर? जो टाइम लगेगा वो इसमें लगेगा, यस। तो ये जो पहला पार्ट होगा एक घंटे या फिर डेढ़ घंटे से ज़्यादा का पार्ट नहीं होगा, एक घंटे टारगेट मान लो, अगला पार्ट डेढ़ घंटे का हो जाएगा। ओके, टारगेट ढाई घंटे, उससे ऊपर किसी भी हालत में हमको नहीं जाना। ओके सर, सवाल ये है कि पोर्टफोलियो मैनेजमेंट क्या होता था? सर कुछ नहीं होता था, ये डायग्राम आपके पास बना ही होगा। सर एक पर्सन है राम, हम्म, राम के पास पैसे हैं पाँच हजार रुपए जी, और राम चाहो तो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकता है। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मतलब यार मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैं खुद अपने हिसाब से सोचूंगा और मैं पांच हजार रुपए अपने मन से इन्वेस्टमेंट करूंगा, मुझे कोई सलाह ना दे, ऐसा भी हो सकता है। पांच हजार रुपए में किधर किधर इन्वेस्टमेंट कर लोगे भाई? इक्विटी में एक लाख रुपए, फिक्स इनकम में एक लाख रुपए, रियल एस्टेट में दो लाख, कैसे करोगे? डाइवर्सिफिकेशन पांच हजार में क्या डाइवर्सिफिकेशन होगा? आपको सोचो ना सर, रिलायंस का शेयर ही तो कितने का आ जाएगा, और अगर हमारा एमआरएफ टायर लेना है तो खेल खत्म। ओके सर, तो सर और it means problem क्या है राम के साथ? इन पांच हजार से एक तो डाइवर्सिफिकेशन नहीं हो सकता था, दूसरा भाई साहब वो उतना एक्सपर्ट नहीं है, वो अपनी ड्यूटी करे, अपना जॉब करे कि ये सब शेयर मार्केट में घुसे, और तीसरा टाइम है भाई आपके पास, टाइम है। तो राम से कह रहा है एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी जिसका नाम है म्यूचुअल फंड, वो कह रही है राम सर ये समझाओ नहीं हमको आता, चलो फ्लो बना ले एक बार कि आप हमें दीजिए पांच हजार रुपए और ऐसे, और हम आपको जैसे शेयर्स यूनिट शेयर्स इश्यू करते हैं ना, हम आपको यूनिट्स इश्यू कर देंगे, एक यूनिट दस रुपए का, तो आपको पांच सौ यूनिट्स मिल जाएगी, ठीक है। और बोले ऐसे हम बहुत सारे लोगों से पैसा जमा करेंगे और टोटल हमने चालीस हजार यूनिट्स इश्यू कर दिया, तो बोलो हमारे पास कितना है सर? चार लाख। और फिर वो चार लाख रुपए हम यहां इन्वेस्टमेंट करेंगे, दिस इज इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अच्छा सर, तो सर ये म्यूचुअल फंड कुछ है नहीं, फंड है बेटे म्यूचुअल। अच्छा सर ठीक है ठीक, और काम चलते रहेगा। तो सर इसको जो है राम को क्या पांच हजार ही वापस मिलेगा? नहीं, वो जहां इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसका वैल्यू बढ़ेगा तो उसको पैसे भी तो वापस मिलेगी। अगर वैल्यू बढ़ गया ज्यादा तो ज्यादा पैसे वापस मिलेंगे।
फिर मैंने ये भी बताया था म्यूचुअल फंड दो टाइप के होते थे, वैसे तो तीन भी होता है, एक एक्सचेंज ट्रेडेड होता है, वो थियरी में कवर होगा। सर एक ओपन एंडेड होता था और एक क्लोज्ड एंडेड होता था। ओपन एंडेड में क्या होता था सर? ओपन एंडेड में कि राम आप यूनिट्स खरीदिए, हाँ, और जब आपका दिल नहीं करेगा कि नहीं यार अब मुझे नहीं, मुझे मेरे पैसे वापस चाहिए, आप आ जाना, मेरा विंडो ओपन है, आओगे मैं आपको वापस करूँगा पैसे, that's it. This is open ended mutual. Sir closed ended क्या होता था? राम आप यूनिट्स खरीदिए, राम ने खरीद लिया, बोले वापस, वापस करना है ना यूनिट्स, तो बोले हमारे पास मत आना, स्टॉक एक्सचेंज जाना। आप रिलायंस के शेयर खरीदते हो तो क्या अंबानी के पास जाते हो पैसे मांगने के लिए? नहीं सर, वो स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होते हैं, यस, इसको बोलते हैं closed ended mutual fund. Sir open ended mutual fund में पैसे कैसे वापस करोगे? जिस दिन राम आएगा उस दिन देखा जाएगा कि उस दिन एसेट्स कितना था। अगर उस दिन एसेट्स चार लाख रुपया लगाया था, अगर वो पोर्टफोलियो साढ़े चार लाख हो गया तो एनएवी कितना है, इसको बोलते हैं एनएवी, नेट एसेट वैल्यू। जो आया उतना हम वापस कर देंगे। और सर इसमें क्लोज्ड एंडेड में भाई उसमें तो डिमांड एंड सप्लाई पर डिपेंड करता है, ठीक है, ओके सर चले आगे। यस, तो हमारे लिए सबसे काम की चीज क्या है? हमारे लिए सबसे काम की चीज है एनएवी कैलकुलेशन। और ये फर्स्ट पार्ट में मोस्ट प्रोबेबली एनएवी कैलकुलेशन होगा, ठीक है, और इसके साथ साथ रिटर्न कैलकुलेशन भी काफी कुछ हो जाए। बाकी तो तीन ही क्वेश्चन है, कोशिश करेंगे जितना हो जाए। सर एनएवी कैसे निकालते हैं? म्यूचुअल फंड ने शेयर मार्केट में पैसा लगाया, शेयर्स में अलग-अलग कंपनी के शेयर्स में पैसा लगाया होगा, बॉन्ड्स में पैसा लगाया होगा, पता नहीं कहां कहां पैसा लगाया होगा। तो अगर मुझे एक पर्टिकुलर डेट का एनएवी निकालना है तो उस दिन मेरे एसेट्स का वैल्यू क्या था? सर म्यूचुअल फंड का एसेट्स क्या हुआ? म्यूचुअल फंड ने जहाँ पैसा लगाया है, रिलायंस में पैसा लगाया, तो उस दिन रिलायंस के शेयर का प्राइस क्या है, ठीक है। और क्या कोई लायबिलिटी है? म्यूचुअल फंड की लायबिलिटी भी होती है, बहुत सारे खर्चे भी होते हैं उनके। अगर कोई आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी है तो वो माइनस होगा। तो जो आएगा उसको हम नेट एसेट्स बोलेंगे, divided by total number of units से डिवाइड करेंगे तो जो आएगा उसको हम क्या बोलेंगे? एनएवी। एनएवी निकाला क्यों जा रहा सर? एनएवी इसीलिए निकाला जा रहा है ताकि हम डेली बेसिस पे निकलता है, ताकि अगर किसी पर्सन को, कोई यूनिट होल्डर को यूनिट खरीदना है तो हम बेच देंगे उस दिन के रेट से, और अगर सर कोई हमें रिडेम्पशन करना है तो रिडेम्पशन कर देंगे, कोई पैसे वापस मांगना चाहता है तो इसके हिसाब से पैसे वापस कर देंगे। हालाँकि इसमें एंट्री लोड एग्जिट लोड दो चीजें होती है, वो मैं धीरे से समझाऊँगा। ओके, तो पहले एनएवी की बात कर लें। ये इम्पो-, ये एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें मैं थोड़ा सा टाइम लगाऊँगा, बस इतनी अनुमति चाहता हूँ।
सर एक अप्रैल 2022 को मैं बात किसके एंगल से करूंगा? मैं बात अभी राम के एंगल से नहीं करूंगा, मैं म्यूचुअल फंड के एंगल से बात करूंगा, ठीक है सर। तो एक अप्रैल 2022 को एक लाख यूनिट्स इश्यू किया दस के हिसाब से, एक लाख यूनिट्स इश्यू किया दस के हिसाब से। तो मैं हूं म्यूचुअल फंड, मेरे पास मैंने पैसे कलेक्ट कर लिया, कितना रुपए आ गया? दस लाख रुपए आ गया सर। दस लाख को लोगों से इकट्ठा किया सर, लोगों का नाम तो बोलो, यूनिट होल्डर्स, अच्छा उनसे पैसा इकट्ठा किया और अब मैं इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहा हूं। तो मैंने क्या किया भाई, रिलायंस के चार हजार शेयर सौ के हिसाब से खरीद लिया, चार लाख यहां खर्च कर दिए, और सेवन परसेंट बॉन्ड्स खरीदा दो लाख का, और टेन परसेंट डिबेंचर भी खरीदा तीन लाख का, तो इतने पैसे खर्च कर दिए सर। दस लाख आया था, दस में से चार और दो छह और तीन नौ, नौ लाख रुपए खर्च कर दिए, तो एक लाख रुपए बचा, बचा रहने दो। ठीक एक साल बाद, और उसके बाद चुपचाप बैठ गए सर, उसके बाद कुछ भी नहीं किया, कुछ नहीं किया मैं। फिर काहे का म्यूचुअल फंड सर आपका, मान लो कुछ नहीं किया। थर्टी फर्स्ट मार्च को क्या हुआ सर, रिलायंस के शेयर का जो प्राइस है ना, जो सौ रुपए था, मान लो उस दिन सौ रुपए था, वो बढ़ के वन थर्टी फाइव हो गया। वाओ। और सर जो सेवन परसेंट बॉन्ड्स था उसका वैल्यू एक सौ दस परसेंट हो गया, मतलब फेस वैल्यू का ही। और सर जो डिबेंचर था उसका वैल्यू जैसे कि वैसा रहा एट पार। और सर बीच में हमको रिलायंस ने डिविडेंड भी तो दिया, और बीच में ये जो बॉन्ड्स और डिबेंचर पे पैसे लगाए उस पे इंटरेस्ट भी तो मिला होगा, ठीक है। और उसके बाद सर हमने एक्सपेंसेस पेड भी किया तीस हजार उस साल के बीच में, और सर इंटरेस्ट भी मिला किससे, बॉन्ड्स और डिबेंचर से। और सर ऐसा है कि कुछ खर्चे अभी देना भी बाकी है, एक्सपेंसेस पेएबल, ठीक है। और हमें क्या निकालना है सर, हमें निकालना है एनएवी। सबसे पहला काम होगा कि हमारे पास कैश कितना था एक अप्रैल को, सर एक लाख रुपए। क्या बीच में कुछ कैश आया भी? हाँ सर। क्या कुछ कैश गया भी? हाँ सर। तो पहले हमें क्लोजिंग कैश निकालना पड़ेगा। इकतीस मार्च 2023 को क्लोजिंग कैश कितना था सर? एक लाख रुपए था ओपनिंग कैश, बिल्कुल सही। सर डिविडेंड भी मिला होगा, और कितना मिला है यहां लिखा हुआ है सिक्सटी थाउजेंड, तो वो सिक्सटी थाउजेंड भी लिख लिया। सर बॉन्ड्स पे भी इंटरेस्ट मिल गया, बॉन्ड्स था कितने का सर? बॉन्ड्स था दो लाख का, और दो लाख का सेवन परसेंट मतलब सर फोर्टीन थाउजेंड हमको इंटरेस्ट भी मिला, बिल्कुल सही बात है। किसको मिला ये? म्यूचुअल फंड को, ओके। और सर डिबेंचर पे भी इंटरेस्ट मिला थ्री लाख के टेन परसेंट। और सर हमने एक्सपेंसेस पेड भी किया कितना, thirty thousand. Expenses payable minus होगा कि कभी नहीं होगा यार, CA Final में आप, ओके। तो क्लोजिंग कैश कितना आ गया, one lakh seventy four thousand, ठीक है यहां तक। हाँ सर।
अभी एनएवी नहीं निकला, अभी क्लोजिंग कैश लिखना, और क्लोजिंग कैश मैंने यहाँ लिख दिया one lakh seventy four thousand. Okay sir, अब यार हमारे पास एसेट कौन कौन, कैश तो लिख लिया सर, एसेट था हमारे पास रिलायंस, रिलायंस के शेयर्स कितने हैं सर? फोर थाउजेंड, कितने के हिसाब से? वन थर्टी फाइव के हिसाब, तो four thousand into one thirty five लिखा। सर डिबेंचर बॉन्ड्स जो है दो लाख को हम एक सौ दस परसेंट पे वैल्यू कर रहे हैं, ठीक है। और सर डिबेंचर एट पार बोला है और सर एक्सपेंसेस पेएबल बोला है। टोटल हमारे पास कितना है नेट एसेट्स ये, और नंबर ऑफ यूनिट्स है एक लाख, तो ये आ गया एनएवी। अब आ जाइए, क्या आपको यूनिट खरीदना है इस दिन? आप आए हैं, बोले हाँ, तो बोले आपको इतने का पड़ेगा प्लस कुछ, अच्छा अच्छा चार्जेस, वो बाद में समझेंगे, ये एनएवी है, ठीक है। करें स्टार्ट, यस। पहला क्वेश्चन नंबर वन मैं करवाऊंगा नहीं, क्यों? क्योंकि इतना आसान है। और सर हमारी बुक का क्वेश्चन है कि हाँ जी T Y K seven page number eight point two three, पढ़ूंगा जरूर। सर बिजनेस दे रखा थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार चौदह का, वो बोलता है हम एक अप्रैल का इंफॉर्मेशन आपको नहीं दे रहा है, आपको सीधा लास्ट डे का इंफॉर्मेशन दे दे है कि हमारे पास इतने शेयर्स है और इतना मार्केट प्राइस है, तो बस सर मल्टीप्लाई कर देंगे। और सर नंबर ऑफ यूनिट्स भी हमने दे दिया है, ठीक है, कैश दे देता तो और मैं, इट मीन्स यार उसने आपको थर्टी फर्स्ट मार्च की इंफॉर्मेशन दे दिया, बोले एक अप्रैल को आपको शुरू में क्या हुआ उससे कोई मतलब नहीं। इसके अलावा एक्रूड एक्सपेंसेस है दो लाख पचास हजार। सर एक्रूड एक्सपेंसेस मतलब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, ठीक है, लाइबिलिटी है। और सर अदर लाइबिलिटी है दो लाख, तो सर ये माइनस हो जाएगा, यस, और डिवाइडेड बाय दस लाख कर दोगे, सबसे पहले मल्टीप्लाई करोगे माइनस दो लाख पचास हजार माइनस दो लाख और फिर डिवाइडेड बाय जो भी आएगा डिवाइडेड बाय दस लाख करना, तो एनएवी आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अ, अगर आपके पास टाइम हो तो आप कैलकुलेटर चलाकर देख सकते हो, टाइम पास क्वेश्चन नहीं करवाने वाला हूँ। ये वाला क्वेश्चन आईसीएआई का फेवरेट क्वेश्चन है, बनाना पड़ेगा। T Y K eight page number eight point three. Sir ये एलडीआर क्वेश्चन में डाल दे कि बिल्कुल नहीं, कुछ है ही नहीं है खास बात। एलडीआर में मैं बताऊंगा, बस वही क्वेश्चन डालना है। इसको एक बार कर लिया है ना तो आपसे बन जाएगा हंड्रेड। ठीक है सर, हम तैयार हैं। बोले mutual fund company has the following asset under it on the close of business as on a first Feb का और सेकंड फेब का। ओहो, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, मार्केट प्राइस दिया और यहाँ का मार्केट प्राइस दिया, नंबर ऑफ यूनिट्स भी दे दिया है और एनएवी मांग रहा है। ओके मुझे इस क्वेश्चन में एक पल को ये लगा, अगर मैं यहीं तक पढ़ूं तो मुझे ये लग रहा है यार एनएवी यहाँ का भी निकालना, एनएवी निकालना तो है, पर एनएवी यहाँ का निकालना कि यहाँ का निकालना है। तो मुझे लगा कि चलो ना यार दोनों निकाल लेते हैं, फर्स्ट फैब का भी एनएवी निकाल लेते हैं और सेकंड फैब का भी एनएवी निकाल लेते हैं। लेकिन दिक्कत क्या है, जब मैंने जैसे ही पॉइंट नंबर थ्री देखा तो यहाँ देखो, यहाँ उन्होंने सेकंड फैब का एनएवी मांगा है, इसी वजह से मुझे यहाँ सिर्फ फर्स्ट फैब का निकालना, इतना कॉमन सेंस आप लगा लोगे। तो सर कैसे निकाला एनएवी? कुछ नहीं बेटे, इन नंबर ऑफ शेयर्स को मल्टीप्लाई किया आपने, ये वैल्यू आ गया, ये आ गया नेट एसेट्स, डिवाइडेड बाय किया नंबर ऑफ यूनिट्स, तो ये आ गया आपका एनएवी। ये एनएवी कब का आया? फर्स्ट फैब का। ओके, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए पॉइंट नंबर टू, अगर इस क्वेश्चन में कुछ समझना है। फॉलोइंग इंफॉर्मेशन इज गिवन, बेटा अब इसको अच्छे से पढ़ोगे। Okay, assuming one mister A, बोले एक पर्सन है जिसका नाम है मिस्टर ए, मिस्टर ए कोई होगा यूनिट होल्डर, वो आया हमारे पास, मैं हूँ म्यूचुअल फंड, और बोले चेक दिया भाई तीस लाख रुपए का, तीस लाख रुपए का चेक दिया। तो चेक से फ्री में दिया कि नहीं, बदले में यूनिट्स मांगेगा। कौन सी डेट में आया? मैं मान के चल रहा हूं कि फर्स्ट फैब को आया। तो फर्स्ट फैब को जब आया तो उस दिन एनएवी कितना था? इतना। वो यूनिट्स तो मांगेगा। मैंने कहा ठीक है जी, कितना रुपए है भाई आपके पास? बोले तीस लाख रुपए। तीस लाख डिवाइडेड बाय seventy eight point eight three जो भी होगा सेवन। मैंने नंबर ऑफ यूनिट्स इश्यू कर दिया उसको। मैंने कहा जाओ चेक दे दिया ना, ये यूनिट्स पकड़िए और आप निकलिए। अब हमारे पास कितना आ गया सर? तीस लाख रुपए तो आ गया। तीस लाख को करोगे क्या? तो बोले तीस लाख में से हमने आठ हजार शेयर्स परचेज किया, किसका? एम लिमिटेड का। तो सर आठ हजार कितने के हिसाब से? तीन सौ बारह के हिसाब से ही खरीदा होगा। एक तारीख की बात हो रही है, पूरी एक तारीख की बात हो रही है। तो सर आठ हजार इंटू तीन सौ बारह, तो चौबीस लाख छियानवे हजार ऐसा कुछ खर्च हो गया। यस, तो तीस लाख में से एम लिमिटेड के शेयर जो बचा वो कैश बच गया। ठीक है, वो कैश भी हमारा एसेट ही। तो बोल रहा है और बचा हुआ बैंक में। क्या इस कंडीशन में फंड के पोजीशन में कोई चेंज होगा? सर ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है कि वैसे तो नहीं होगा, पर फिर भी इस बात को आपको प्रूव करना पड़ेगा और उसके लिए क्या किया गया है सुनना ध्यान से। इसके तो बीस हजार शेयर थे, यस। अगर इसके देखोगे, मैं कब का एनएवी निकाल रहा हूं? मैं फर्स्ट फैब का। फर्स्ट फैब को चेक कितने का आया था? तीस लाख का। उस दिन एनएवी कितना था? इतना। तो ये हमने नंबर ऑफ यूनिट्स इश्यू कर दिया। ठीक है, यहां तक।
बदले में इन्होंने सर इसके शेयर सिर्फ तीस हजार थे पहले, अब चेक आने से हमने आठ हजार शेयर्स और खरीद लिए और हमारे पास कैश तीस लाख में से इतने शेयर्स खरीदे तो इतना कैश बच गया। और फिर सर सबको मल्टीप्लाई कर दिया, टोटल जोड़ा, और याद रखना नंबर ऑफ यूनिट से बढ़ जाएगा, नंबर ऑफ यूनिट बढ़ा तो सर एनएवी आ गया, और एनएवी उतना ही आया सर, उतना ही आया, उतना ही तो आना था। तो क्या एनएवी में कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। गुड। अब बोल रहा है कि चलो ठीक है ये सब काम हो गया, बोले आप सेकंड फेब को निकालो। ठीक है, सेकंड फेब में क्या करना है, सारी चीजें यही रहेगी, ओके, बस एमपीएस चेंज हो जाएगा, नंबर ऑफ यूनिट्स यही रहेगी। तो मेरे ख्याल से सेकंड फेब वाला कर लोगे, सेकंड फेब वाले में कोई बात नहीं थी। चले जी आगे। तो इसी तरह से क्वेश्चन नंबर थ्री है और विश्वास नहीं हो रहा, सेम क्वेश्चन है, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है। जो मैंने अभी क्वेश्चन नंबर टू किया ना, वैसे ही है क्वेश्चन नंबर थ्री, मुझे करवाने की जरूरत है ही नहीं है। पर यार आईसीएआई ने सेम क्वेश्चन क्यों बुक में डाल दिया रिपीट? अगर आपको करना है तो कर लेना टीवाई के नाइन पेज नंबर eight point two four, but जरूरत नहीं है, सीरियसली बता रहा हूं। अब आप कहोगे सर आप AFM मॉड्यूल के कैसे क्वेश्चन छुड़वा सकते हो, रिपीट क्वेश्चन है यार, और दोनों क्वेश्चन क्यों डाला मुझे समझ में नहीं आया। सेम क्वेश्चन है, कर लेंगे सर। क्वेश्चन नंबर एट कट कर सकते हो, रिपीट है, कट कर दीजिए, कोई मतलब नहीं है करने से। ओके, अब एक कॉन्सेप्ट आता है जिसको बोलते हैं पीओपी, पब्लिक ऑफरिंग प्राइस और रिडेम्पशन प्राइस। दो तरीके होते हैं, मैं सिंपल तरीका करवा रहा हूँ। जैसे यार हमने एक पर्टिकुलर डे को एनएवी निकाला और एनएवी आया दस रुपये पचहत्तर पैसे, ठीक है। सामने वाला पर्सन आया, बोलते यार आप ना आ, मुझे वो चाहिए, हाँ, यूनिट्स चाहिए। हमने कहा ठीक है, रेट चल रहा है दस रुपये पचहत्तर पैसे, रेट नहीं चल रहा है, क्या चल रहा है एनएवी, नेट एसेट, हमने निकाला दस रुपये पचहत्तर पैसे। पर क्योंकि म्यूचुअल फंड के कुछ खर्चे भी तो होते हैं, तो जब हम बेचते हैं ना इसको, म्यूचुअल फंड जब बेचेगा बेचेगा ऑफर करेगा तो इसमें लोड को ऐड कर देगा। बोले आप एंट्री ले रहे हो ना, बोले हाँ हम तो एंट्री लेना चाहते हैं, बोले एंट्री लोड लगेगा। अच्छा सर इसी को एंट्री लोड बोलते हैं कि हाँ दस रुपए पचहत्तर पैसे में कुछ जोड़ देंगे, वन परसेंट टू परसेंट जो भी दिया होगा सर, इसको बोलते हैं entry load. Yes okay sir, या इसको क्या बोलते हैं फ्रंट एंड लोड। आओगे फ्रंट और जाओगे, entry exit, front end back end. अच्छा सर, तो आओगे आप, आप खरीदोगे हमसे, आप एंट्री लेना चाहते हो, एंट्री लोड लगेगा दस रुपए पचहत्तर पैसे में एंट्री लोड जोड़ देना, तो इसको बोलते हैं पब्लिक ऑफरिंग प्राइस, पीओपी।
या फिर वो क्या कह सकता है, सामने वाला आया बोलता है यार मुझे बाहर निकलना है, एग्जिट लोड, मतलब, मतलब क्या कहना चाहते हैं, मतलब मुझे पैसे वापस चाहिए। मैंने कहा सुनो, इट मीन्स ये यूनिट आप खरीद लीजिए। अब वो म्यूचुअल फंड से बोल रहा है हमारे पास यूनिट रखी है, हम यूनिट खरीदने नहीं आए आपके पास, हमारे पास यूनिट्स रखी है, हम वापस करने आए, प्लीज आप हमसे यूनिट्स खरीद लीजिए। अगर मैं आपसे खरीद, मैं, मैं हूँ म्यूचुअल फंड, अगर मैं खरीदूंगा तो सस्ते में खरीदूंगा। सर ये तो फॉरेक्स वाला ही कॉन्सेप्ट हो गया। हाँ, बेचेंगे तो महंगे में, खरीदेंगे तो सस्ते में। तो ये वाला लोड क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, जिसको आप क्या बोलते हो, रिडेम्पशन प्राइस बोलते हो, रिडेम्पशन, जिसको एग्जिट लोड भी बोलते हैं, जिसे बैक एंड लोड भी बोल सकते हैं। ठीक है sir, back end load, okay. अब सवाल ये है, हाँ सर बोलो, अगर मैं आपको हाँ एनएवी दे दूं, ठीक है, और पीओपी दे दूं, यस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस परसेंटेज में लोड बता सकते हो कि सर ये हो जाएगा this minus this divided by this, percentage में ही चाहिए ना, वही उन्होंने निकाला है। इट मीन्स मैंने आपको एनएवी दे दिया, पीओपी दे दिया, अब मैं कहता हूँ बताओ लोड कितना है, एंट्री लोड कितना है, तो निकल जाएगा ना यार 11.2, 10.8, और बेस में क्या जाएगा 10.8 इंटू 100, सिंपल तरीके से। ओके सर ठीक है, तो इस पे एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के 2 पेज नंबर 8.22। इंस्टीट्यूट ने दोनों अल्टरनेटिव से कहा रखा है, लेकिन इस टाइम पे दोनों समझाना बड़ा मुश्किल जाएगा, सिंपल लैंग्वेज में बात करते हैं। सर एनएवी कितना है, यूनिट का प्राइस है 10, ठीक है, और पीओपी है 10 रुपए, तो क्या निकल सकता है लोड? यस सर, 10.204 minus 10 divided by 10 into 100, sir 2.04 चल जाएगा, ठीक है। हाँ बोलो, चलिए जी आगे एक और क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर, इसको लास्ट में देखेंगे क्या? इसको लास्ट में नहीं देखेंगे, इसी का जैसा एक क्वेश्चन है जिसको मैं कहूँगा कि पक्का पक्का कर लेना, ये क्वेश्चन अच्छा है। बस इस क्वेश्चन में कोई भी कोई खास बात नहीं है, अ, लास्ट में क्या है वो मैं आपको बता दूंगा, मतलब इसको लास्ट में देखने की जरूरत नहीं है, बन जाएगा। पढ़े, बोले म्यूचुअल फंड जो है वो अभी 10 लाख यूनिट्स इश्यू कर रहा है, कितने के हिसाब से? 10 का। सर हमारी बुक में टी वाई के 19 है, ठीक है, तो सर 10 लाख यूनिट्स इश्यू किए जा रहे हैं 10 के हिसाब से, तो 100 लाख आएगा। और कौन सी डेट है ये? सर ये डेट है 1 जनवरी 2008।
लिखा no entry load was charge, ठीक है भाई, कोई एंट्री लोड चाहिए भी नहीं था। तो साहब कब की बात है ये सर? ये 1 जनवरी 2008 को आपके पास 100 लाख रुपए आया था, 1 करोड़ रुपया। याद रखना 1 तारीख की बात बताया है, तो हो सकता कैश वाली बात हो। और बोले 1 तारीख को हमने इस तरह से इन्वेस्टमेंट किया और कितना खर्च कर दिया? बोले 98 लाख खर्च कर दिया। तो बताओ आपके पास कैश कितना बच गया? सर 2 लाख रुपए कैश बचा, 2 लाख रुपए कैश बच गए। ठीक है सर, ये तो कोई दिक्कत नहीं। तो म-, निकालना क्या पड़ेगा हमको सर? अब बात कर, बोले during the year, during the year की बात करा, बोले डिविडेंड मिला 12 लाख रुपए, ठीक है भाई 12 लाख रुपए डिविडेंड मिला। इसके अलावा, इसके अलावा बोले interest on all types of security was received as and when due, बोले इन सब पे हमको इंटरेस्ट भी प्रॉपरली मिल गया, इंटरेस्ट भी मिल गया, तो सबका इंटरेस्ट मैंने यहाँ लिख दिया होगा, ये इंटरेस्ट भी मिला, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। आगे at the end of the year equity shares and 10% debenture are quoted 175%, इस पे दिक्कत है। बोले इक्विटी शेयर्स, तो कैश के लिए और कुछ लिखा कि कैश के लिए और कुछ नहीं लिखा, यहाँ डिबेंचर की बात किया, बाकी पार बोला है। फाइंड द एनएवी, ठीक है। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पेड, मतलब सर 5 लाख रुपए भी माइनस होगा कैश में से, तो ये आ गया क्लोजिंग कैश। क्लोजिंग कैश में दिक्कत नहीं है, ओके सर, तो क्लोजिंग कैश तो आ गया। प्रॉब्लम क्या है मालूम है? प्रॉब्लम बता रहा हूँ। ओके सर बताइए प्रॉब्लम। प्रॉब्लम ये है कि यहाँ 175% लिखा इक्विटी शेयर्स, तो 175% 160 का लेना है या 100 का लेना, यही एक दिक्कत। तो लिखा है at the end of the year equity shares and 10% debenture are quoted at 175%। क्या लगता है आप बेटे फेस वैल्यू का ही होगा, लिखा आर कोटेड मतलब फेस वैल्यू का, मतलब सर यहाँ हम शेयर का प्राइस 175 ले ले, 50,000 इंटू 175, यस, तो 50,000 इंटू 175 ले लिया। गवर्नमेंट सिक्योरिटी एट पार है, 10% डिबेंचर है, बाकी तो कर ही लोगे। ये आ गया नंबर ऑफ यूनिट तो 11.551, बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल। ओके ठीक है सर, आगे बात करें।
आगे और क्या मांगा था इस क्वेश्चन में? इस क्वेश्चन में मांगा था फाइंड द एनएवी। फिर से बोले एनएवी, एनएवी तो निकाल लिया ना भाई। बोले एनएवी कितना निकाला हमने, 11.551। बोले अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, बोले फिर से एनएवी निकालो अगर कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही है। बोले म्यूचुअल फंड जो है ना वो एक यूनिट पे 80 पैसा डिविडेंड दे देता है, एक यूनिट पर 80 पैसे डिविडेंड दे देता है। इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा, आईसीएआई ने ऐसे कर रखा है, बोले net asset minus dividend paid हो रहा है क्योंकि नंबर ऑफ यूनिट्स कितनी है 10 लाख और एक यूनिट पे 80 पैसा 8 लाख, तो सर नेट एसेट हमारा कम हो जाएगा divided by number of unit, तो ये आ जाएगा। इसके पीछे एक सिंपल तरीका मालूम है क्या है? जो एनएवी निकाला था उसमें से 0.8 माइनस कर दीजिए, एक ही तो बात। सर ऐसे कर सकते हैं, कर सकते हैं ना यार, कोई सिंपल है। ओके, अच्छा क्वेश्चन था सर ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था और लगभग सेम क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन में बच्चे फंस गए सर कब आया था एग्जाम? ये एग्जाम में आया था 2022, मई 2022 में आया। अब सोचो बच्चे कहाँ फंसे होंगे, मैं धीरे से बात कर रहा हूँ। ओके सर हम तैयार हैं। सेम क्वेश्चन आया, बच्चों को बहुत खुशी हुई कि क्या क्वेश्चन आया यार, और जैसे ही उन्होंने बनाना स्टार्ट किया तो पेन ऑटोमेटिक रुक गया। अब क्या करें, पढ़ो क्वेश्चन को। सर ये एलडीआर में, मुझे लगता है ये एलडीआर में जाना चाहिए। एक ऐसा क्वेश्चन मुझे दिख रहा है कि ये वाला क्वेश्चन आपका एलडीआर में जाना चाहिए। पढ़े, बोले म्यूचुअल फंड ने यूनिट इश्यू किया 10 लाख यूनिट्स, 10 लाख यूनिट्स 10 के हिसाब से, मतलब सर 100 लाख रुपए हमारे पास आया, ठीक है। और कौन सी डेट की बात है सर, 1 अप्रैल 2021। और ये इन्वेस्टमेंट भी कर दिया उन्होंने। सर वही तो क्वेश्चन है, तो टोटल नहीं दिया, हम टोटल कर लेंगे, टोटल कर लेंगे 80 10 90, सर 1 लाख रुपया बचा है ओपनिंग कैश, वो 1 लाख रुपया हमने लिख लिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी किसी को, इसमें कोई प्रॉब्लम आई नहीं थी। जब हमने आगे पढ़ा, देखा ड्यूरिंग द ईयर डिविडेंड 8 लाख रुपए मिला, बहुत अच्छी बात है भाई, डिविडेंड भी मिल गया 8 लाख रुपए। इंटरेस्ट मिल गया सभी सिक्योरिटी पर, तो हमने इंटरेस्ट भी देख लिया और इंटरेस्ट भी जोड़कर लिख दिया, मुझे लग, नहीं लगता इसमें कोई दिक्कत, ये तो अभी तक वही चल रहा है जो पिछले क्वेश्चन में था। ओके, अब आगे क्या है, यहां से पिक्चर चेंज हो गई, यहां, यहां के बाद बच्चों की हालत खराब। On thirty first December equity shares were appreciated by 15%। ठीक है सर, देख लेंगे, ये तो अभी तो कैश की बात करेंगे ना। While listed debenture were quoted at 20% premium. यहां तक भी हमको ऐसा लगा कि हम क्वेश्चन संभाल लेंगे। प्रॉब्लम यहां से आई। X Y Z, sir X Y Z कौन है? म्यूचुअल फंड ने जिस कंपनी का शेयर्स खरीदा है ऑन 15 दिसंबर 2021। अच्छा सर, मतलब सर पंद्रह दिसंबर यहां होगा। यस, पंद्रह दिसंबर को एजीएम हुआ और एजीएम में हुआ डिविडेंड डिक्लेयर्ड, जिसका नाम है इंटरिम डिविडेंड, और कितना? दस परसेंट। सर डिक्लेयर्ड भर हुआ, कुछ बच्चों का कहना है सर डिक्लेयर्ड भर हुआ, मिला थोड़ी, पैट कहाँ लिखा है कि एक्स वाई जेड ने पैट किया, यहां तो सिर्फ डिविडेंड डिक्लेयर्ड लिखा है, डिक्लेयर्ड मतलब पैड मान के चल रहा हूं। तो सर डिविडेंड भी मिला, यस, तो सर ये डिविडेंड तो मिल गया ना बेटे, ये डिविडेंड अलग है। अगर आप कह रहे हो सर ड्यूरिंग द आठ लाख रुपए डिविडेंड रिसीव्ड हुआ है ऑन इक्विटी शेयर्स, अगर आप कह रहे हो कि आठ लाख में ये इंटरिम डिविडेंड जुड़ा हुआ है, तो फिर ये अलग से क्यों लिखा? मतलब हमको अलग से डिविडेंड भी मिला, ठीक है, ये बात समझ में आई। और इसके अलावा लिखा बोनस शेयर्स, और कब हो गया? अट्ठाईस दिसंबर। अट्ठाईस दिसंबर को बोनस शेयर्स भी इश्यू हुआ। सर वो पैसे तो नहीं मिले ना, पैसे नहीं मिले, बस बोनस शेयर्स। अब पहली बात, कुछ बच्चों का कहना सर बोनस शेयर्स पे भी डिविडेंड मिलेगा, बोनस शेयर्स कितना सर? दस के बदले में एक, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने? पच्चीस हजार, दस के वन बाई टेन मतलब पच्चीस सौ बोनस शेयर्स मिले। तो अब कुछ बच्चों का ये कहना है कि सर बोनस शेयर्स पर डिविडेंड मिलेगा कि नहीं मिलेगा, interim dividend, interim dividend percentage में दिया ना टेन परसेंट, तो टेन परसेंट किसका निकाले? पच्चीस हजार इंटू सौ इंटू टेन परसेंट, या पच्चीस हजार प्लस पच्चीस सौ इंटू टेन पर, पच्चीस हजार प्लस पच्चीस सौ इंटू सौ इंटू टेन परसेंट। भाई डिविडेंड की बात यहां लिखी हुई है, बोनस की बात यहां लिखी हुई है, तो सिंपल सी बात है, मैं मान के चल रहा हूं कि जो डिविडेंड मिलेगा वो सिर्फ पच्चीस हजार पे मिल रहा है इंटरिम डिविडेंड, और डिक्लेयर्ड मतलब पैड मान के चल रहा हूं कि सामने वाली कंपनी ने पैड किया, तो पच्चीस हजार इंटू सौ इंटू दस परसेंट, और ये मिला हमको इंटरिम डिविडेंड, ठीक है, ओके। बोनस शेयर्स यहां नहीं आता, कहीं एक्सपेंसेस पेड लिखा है तो वो माइनस हो जाएगा। सर एक्सपेंसेस पेड कहाँ लिखा, आगे लिखा होगा, ये लिखा find the NAV, point number one, आपको एनएवी निकालना अगर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पेड है तीन लाख रुपए, तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पेड लिखा तो ये आ गया मेरा क्लोजिंग कैश, ठीक है। तो, तो बस इतनी सी बात थी कि इंटरिम डिविडेंड और बोनस, बस दो ही चीज तो है। नहीं ना बेटे, पिक्चर बच्चों ने क्या गलती किया मैं बात करूंगा, सॉरी लैग हुआ था बीच में, रुका हुआ था, रुका था थोड़ा सा वीडियो। ओके, तो सर कैश लिख लेते सबसे पहले, yes cash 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 cash, sir ये दस लाख रुपए, ठीक है, वर्किंग नोट नंबर वन से आगे। सर उस डेट लास्ट में ईयर एंड में पच्चीस हजार शेयर्स पहले से थे, अब पच्चीस सौ शेयर्स और आ गए, कौन से? Bonus shares. अब सवाल है शेयर का प्राइस क्या, शेयर का प्राइस क्या, यहाँ बच्चों को दिक्कत थी, शेयर का प्राइस 15% से एप्रिशिएट करना है, तो सर 15% 100 का ले या 320 का, ये दिक्कत। 15% मतलब हमको 100 को 15% से बढ़ाना है या 320 को 15% से बढ़ाना है। अधिकतर बच्चों ने इस क्वेश्चन में ऐसा कर दिया होगा क्योंकि यार पिछला क्वेश्चन तो हमारे स्टडी मैट का है और पिछले क्वेश्चन में तो सर हमने 100 रुपए को 175% मतलब उसको हमने 75% बढ़ा दिया था। इस क्वेश्चन में सर इसी को बढ़ाते हैं ना, इसको 115 करते नहीं भाई नहीं। अगर आप इसको 115 करते हैं और आप कह रहे हो कि चलो यार अप्रिशिएट हो गया, तो कैसे अप्रिशिएट हो गया, ये तो 320 से कम ही है। फिर एक्चुअली वो कहना चाहता है कि 320 रुपए को अप्रिशिएट करना। सर ये हमको समझेगा कैसे? अगर कोटेड लिखा है 175%, मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ, बाकी आपको तो कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा इसमें। बाकी क्लास में डिस्कस कर चुका हूँ, इस पे बात नहीं करेंगे ज़्यादा। तो सर ये आ गया, तो इस, इस पॉइंट में आपको दिक्कत हुई थी, इस पॉइंट में दिक्कत, बाकी सारी चीजें वही थी, बाकी कोई दिक्कत नहीं थी। 10 लाख तो ये आ गया तेरह रुपये बाईस पैसे एनएवी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे क्या मांगा है? पॉइंट नंबर 1 खत्म हो गया सर, यस। पॉइंट नंबर 2 आगे क्या मांगा है? Find the NAV if mutual fund has distributed 50 पैसे पर यूनिट। तो यार ये तो बिल्कुल सिंपल है, सीधा 50 पैसे माइनस कर देना, तो ये आ गया 12.72, सीधी सी बात 12.72। आप ऐसे करके भी कर सकते। ओके ठीक है सर, और कुछ मांगा है क्या? यू आर द इन्वेस्टर, आप इन्वेस्टर हो तो बताइए एनुअलाइज रिटर्न कितना आएगा। जब आपने इन्वेस्ट किया था तो उस समय इन्वेस्टमेंट एनएवी 10 रुपए के हिसाब से खरीदा था, आज एनएवी कितना हो गया? सर ये वाला लेना है या ये वाला लेना? आंसर एक ही है। अगर मैं कहता हूं रिटर्न कैलकुलेट करना है तो तेरह रुपए बाईस पैसे, अगर मैं डिविडेंड को इग्नोर कर दूं, माइनस दस divided by sir thirty two point two two percent return. लेकिन सर अगर डिविडेंड मिल रहा तो सोचो ना यार, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, इसके विषय में समझाना वैसे आगे रिटर्न कैलकुलेशन पर सोचो थोड़ा। सर लास्ट की एनएवी माइनस दस प्लस सर डिविडेंड भी तो मिला, change in price, change in price plus income. Income कहां से मिला? ये डिविडेंड कौन दिया है सर? म्यूचुअल फंड डिविडेंड दिया। याद रखना डिविडेंड दिया मतलब कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही है, म्यूचुअल फंड यूनिट होल्डर को डिविडेंड दे रहे हैं। ओके 32.2। सर इसको समझाओगे कि चलो समझा रहा हूं मैं, रिटर्न कैलकुलेशन अभी आया नहीं, एक रिटर्न कैलकुलेशन आएगा ना तब बात कर लेंगे इस मैटर पे।
और एक क्वेश्चन है, question number seven, sir AFM module का क्वेश्चन है कि yes, T Y K twenty page number eight point two eight. तो लगभग सारे क्वेश्चन स्टडी मैट के ही चलेंगे कि हाँ जी हाँ, लेकिन एग्जाम के कुछ क्वेश्चन है, जैसे पिछला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था, बड़े क्वेश्चन को अच्छा क्वेश्चन है। Based on the following information determine the NAV of regular income scheme on per unit basis. ठीक है सर, ये जो इंफॉर्मेशन दे रखा है, जिस दिन का इंफॉर्मेशन दिया है उसी दिन का निकालना है या ये एक तारीख का इंफॉर्मेशन है? बेटे यहाँ तो कुछ लिखा नहीं है एक तारीख को इन्वेस्टमेंट हुआ ऐसा कुछ, तो जिस दिन का एनएवी निकालना उस दिन ये इंफॉर्मेशन थी, वो ये बता रहा है। सर ये एलडीआर में डाल दे कि इसको, इसको नहीं, इससे अच्छा एक क्वेश्चन है उसको मैं एलडीआर में डालूँगा, इससे अच्छा एक क्वेश्चन। सर लिस्टेड शेयर्स है, लेकिन उस दिन हम बता रहे कि देखो भाई लिस्टेड शेयर्स तो है लेकिन कॉस्ट है, कॉस्ट मतलब कॉस्ट बता रहे सर, ये इंफॉर्मेशन कब की है? तो लास्ट डेट की, जिस दिन का एनएवी निकालना उस दिन की इंफॉर्मेशन, लेकिन वो बता रहा है कि देखो लिस्टेड शेयर्स जो हमने खरीदा ना उसका कॉस्ट कितना है, बोले उसका कॉस्ट है बीस करोड़। ठीक है भाई बीस करोड़। और बोले कैश हमारे पास वन पॉइंट टू थ्री है, तो बहुत सारे बच्चों को दिक्कत है कि ये सर कैश जो है क्लोजिंग कैश है कि ओपनिंग कैश है, ये क्लोजिंग कैश ही है, जिस दिन एनएवी निकालना उस दिन का इंफॉर्मेशन। ठीक है सर, तो कैश तो सर लिख ही देते हैं। आगे और क्या क्या लिखा है sir, bonds and debenture at cost दिया है, ठीक है, of this bonds not listed, इसमें से नॉट लिस्टेड मतलब सर अनलिस्टेड बोल दूं क्या? यस, अनलिस्टेड बॉन्ड है वन करोड़ के, ठीक है। इसके अलावा अदर फिक्स इंटरेस्ट सिक्योरिटी जो कि है cost four point five, dividend accrued, dividend accrued का मतलब क्या समझ रहा है सर? किसी कंपनी का डिविडेंड मिलना बाकी होगा म्यूचुअल फंड को। अच्छा तो सर ये इनकम एक टाइप की, हाँ sir amount payable on shares मतलब सर कंपनी, कोई कंपनी होगी जो शेयर्स पर अमाउंट पेबल है, पागल हो गया, हमने शेयर्स खरीदा होगा, उस शेयर्स पे हमारा कुछ अमाउंट, हमने मतलब म्यूचुअल फंड की मैं बात कर रहा हूं, उनका कुछ शेयर्स पर अमाउंट पेबल कुछ देना बाकी होगा, बस आपको समझना पड़ेगा। सर एक्सपेंडिचर एक्रूड का मतलब outstanding expenses, number of units दिया है। अब यार ये जो कॉस्ट पे दिया उसका कुछ इंफॉर्मेशन तो दे, हाँ दिया है सर।
सबसे पहले बात किया है फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटी, इसको ध्यान से समझ रहा है, इसमें बच्चों को बहुत दिक्कत आ रही है। फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज, ठीक है सर, जिसका फेस वैल्यू है 100, उसका मार्केट प्राइस है 106.5। Sir other fixed interest security का कॉस्ट कितना है 4.5। अब ध्यान से समझना, मैं करता इसका वैल्यूएशन तो कैसे करता सर, 4.5 कॉस्ट है, फेस वैल्यू है कितना 100 इंटू क्या करता था 106.5, तो अदर फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटी का करंट वैल्यू आ जाता, करंट रियलाइजेबल वैल्यू, वही तो हम निकालते हैं sir. Okay sir, the listed share were purchase, जब हमने ये लिस्टेड शेयर्स खरीदा था उस समय इंडेक्स कितना था सर 1000, और अभी इंडेक्स कितना है 2300। इट मीन्स वो क्या कहना चाहता, वो ये कहना चाहता कि जो इंडेक्स दिया है ना सर, इंडेक्स बढ़ गया, यस इंडेक्स बढ़ा है तो हमारा शेयर का प्राइस भी उसी रेशियो में बढ़ेगा, मतलब सर बीटा वन, वो ऐसा बोलना चाह रहा है, और कुछ तो इंफॉर्मेशन दिया नहीं है। तो इसकी मदद से क्या हम लिस्टेड शेयर की वैल्यू निकाल सकते हैं? यस सर, 20,000 डिवाइडेड बाय 1000 इंटू 2300, ये आ गया सर, ठीक है। अब इसके बाद क्या दिखाई दे रहा है सर, बॉन्ड्स, ठीक है, और bonds not listed, not listed का छोड़ो, लिस्टेड बॉन्ड का कुछ वैल्यू दिया हुआ कि चेक करो। Yes sir, value of listed bonds and debenture sir 8 crore, ठीक है भाई, ये भी हो गया। अनलिस्टेड बॉन्ड के विषय में कुछ बोला है कि हाँ जी, नीचे बोला है क्वेश्चन में, बोले जो अनलिस्टेड बॉन्ड है उसमें 20% कम हो जाएगा वैल्यू, डिमिनिश हो जाएगा, ठीक है। इसकी बात हो रही थी सर अनलिस्टेड बॉन्ड की, वन था, वन, वन करोड़, 20% कम हो जाएगा मतलब 0.8। यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम यहां है बस। सर आपके हिसाब से तो वैल्यू ये है, यस। पागलपन देखो आईसीएआई का लास्ट में एक सेंटेंस चिपका दिया है कि अदर फिक्स इंटरेस्ट सिक्योरिटी को एट कॉस्ट पे लेना है, बोल दिया है, नहीं बोलता तो 100% मैं ऐसे वैल्यूएशन करता, बोल दिया है तो क्या करेंगे? ओके सर, तो बोल दिया है तो जो कि त्यों लिखना पड़ेगा फिर 4.5। यहां बच्चों को बहुत दिक्कत आ रही है सर, वैल्यू ये लेना चाहिए, ये लेना चाहिए, क्योंकि लॉजिकली ये है, बिल्कुल सही, कॉन्सेप्चुअल तो ये लेना चाहिए आज की रियलाइजेबल वैल्यू, पर उन्होंने बोला कॉस्ट पे लेना तो कॉस्ट पे लेना। ओके सर, डिविडेंड एक्रूड मतलब डिविडेंड मिलना है कंपनी से, अमाउंट पेएबल आपको पता है, एक्सपेंडिचर एक्रूड पता है, ये करके आंसर आ गया 271.30, ठीक है।
सर एलडीआर में डालेंगे कि नहीं, समझ जाओगे। एलडीआर में कुछ है नहीं है इसमें करने के लिए, इससे अच्छे क्वेश्चन है वो करवाऊंगा, ठीक है। चलिए जी अगले क्वेश्चन पे। यस चलो जी, तो आगे चले। यस आगे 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 है रिटर्न कैलकुलेशन। ये दूसरा पॉइंट है आपका। मेरा टारगेट ये दो पॉइंट करवा लिया ना भाई, मजा आ जाएगा, फिर तो कुछ बचा ही नहीं। ओके सर तैयार है हम लोग। तो रिटर्न कैलकुलेशन किसके एंगल से बात करते थे? अगर मैं कहूँ जो बात होती थी वो बात होती थी यूनिट होल्डर के एंगल से। एनएवी तो ठीक है, इंपॉर्टेंट है कि यार आपका कितना परसेंटेज होता है ना यार, म्यूचुअल फंड कितना परसेंटेज रिटर्न कमा कर देता है, उसी के हिसाब से तो हम म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं। तो होता क्या है, हमने लगाया, जैसे इसमें यूनिट होल्डर है, यूनिट होल्डर में एक पर्सन है राम, राम ने म्यूचुअल फंड को पैसा दिया, म्यूचुअल फंड ने सर उसको इन्वेस्टमेंट कर दिया किसमें, रिलायंस में, टाटा में, और भी कंपनी हो सकती। अब ये जो कंपनी डिविडेंड देती है, और सर कितना रुपए का खरीदा था, तो बोले दस रुपए का खरीदा था। जब राम ने पैसा लगाया था ना म्यूचुअल फंड में, तो सर दस रुपए के हिसाब से यूनिट परचेज किया था। अब म्यूचुअल फंड क्या करती है, इधर से जो डिविडेंड इनकम होती है वो डिविडेंड वो यूनिट होल्डर को बांट देता है। ओके सर, डिविडेंड की इनकम रिलायंस से हुई, और जनरली क्या होता है, ये डिवि-, इस, इस डिविडेंड को डिविडेंड इनकम जनरली बांट दिया जाता है, इसको बोलते हैं यूनिट होल्डर को डिविडेंड के रूप में मिला। अगर सर हम इसको इग्नोर कर दे, इसको इग्नोर भी कर दीजिए, तो म्यूचुअल फंड, अगर हम म्यूचुअल फंड, सुनना ध्यान से, म्यूचुअल फंड का यूनिट खरीदते हैं, जैसे शेयर्स खरीदते हैं, अगर हम किसी कंपनी का शेयर्स खरीदते तो सर बीच में डिविडेंड भी तो मिलता है, तो म्यूचुअल फंड भी भाई डिविडेंड देता है। अच्छा तो सर ये डिविडेंड इनकम होती है, यस सर डिविडेंड इनकम यहां से होती है, डिविडेंड इनकम म्यूचुअल फंड से यूनिट होल्डर को डिविडेंड मिला। ओके सर, दस रुपए लगाया था सर, डिविडेंड कितना मिला, बीस पैसा पर यूनिट। और ठीक तीन महीने बाद इन्होंने बेच दिया यूनिट्स, किसने, राम ने, और कितने के बेचा, दस रुपए पच्चीस पैसे का। लगाया था दस, मिला है बीस पैसा पर यूनिट, और लास्ट में इन्होंने बेच दिया दस रुपए पच्चीस पैसे के साथ। बताइए राम को कितने परसेंटेज की कमाई हुई। सबसे पहले हमको निकालना होता है holding period return. Okay sir, holding period return मतलब तीन महीने का रिटर्न। अगर यहां देखो तो सर दस रुपए पच्चीस पैसे माइनस दस प्लस बीस पैसे डिविडेंड का भी दिया म्यूचुअल फंड ने, ओके, डिवाइडेड बाय दस इंटू हंड्रेड, तो ये जो निकलेगा इसको बोल देंगे होल्डिंग पीरियड रिटर्न।
Point two zero divided by दस इंटू हंड्रेड। सर ये आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास। ये पी-, कितने मंथ का आया सर? ये तीन महीने का आया, तो हमें एनुअलाइज निकालना पड़ता है। ये नब्बे दिन का आया तो डिवाइडेड बाय नब्बे इंटू तीन सौ साठ, तो ये एनुअलाइज रिटर्न। जनरली आपसे पूछ सकता है होल्डिंग पीरियड रिटर्न, या आपसे पूछ सकता है एनुअलाइज रिटर्न। तो आप ऐसे होल्डिंग पीरियड रिटर्न का फॉर्मूला सिंपल है sir, change in NAV plus dividend income plus capital gain income. Sir ये कैपिटल गेन इनकम क्या होती है ये भी बता दो थोड़ा सा, सुनना ध्यान से। ये जो म्यूचुअल फंड है, जो डिविडेंड मिलता है वो भी डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, और साथ में रिलायंस का शेयर बेचने से बहुत सारी कंपनी उसमें से एक आध कंपनी का शेयर बेचता है तो सर कैपिटल गेन भी तो होता है, तो वो जो कमाई होती है म्यूचुअल फंड की वो भी डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। ओहो, तो इसलिए इसको बोला जाता है कैपिटल गेन इनकम भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। यूनिट होल्डर को क्या मिलता है? मैं हूं म्यूचुअल फंड, एनएवी खरीदा, ठीक है, चेंज इन एनएवी तो समझ में, मुझे जो डिविडेंड मिला मैंने बांट दिया, मैं म्यूचुअल फंड हूं। मुझे जो कैपिटल गेन मिला किसी शेयर्स को बेचने से वो भी मैंने बांट दिया, ठीक है। तो मिलेगा क्या sir? Change in NAV, dividend income और capital gain income divided by beginning NAV into hundred. Okay, this is holding period return, और फिर हम एनुअलाइज रिटर्न निकाल लेंगे, ठीक है सर। एक आध क्वेश्चन देखिए कि देख लो हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर इलेवन सर, मॉड्यूल में T Y K three page number eight point two two. Mutual fund NAV है बीस, सर बिगनिंग होगा, यस, और सर, अ, डिविडेंड इनकम है ये और कैपिटल गेन इनकम है ये और क्लोजिंग एनएवी ये है, तो क्या रिटर्न निकाल सकते हो मंथली? यस सर, ये मंथली के रिटर्न और ये एनुअल रिटर्न। मेरे ख्याल से क्या ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है? यस सर। ये क्या क्वेश्चन आप एमसीक्यूज में करवाओगे? इसी टाइप का कुछ ना कुछ तो करवाऊंगा, मजा आएगा उसमें। सर म्यूचुअल फंड से एमसीक्यूज आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ओके, ये वाला क्वेश्चन अच्छा है सर। ये कौन सा है? टी वाई के फोर पेज नंबर एट पॉइंट टू टू। पढ़े, ये वाला क्वेश्चन ज्यादा अच्छा है और इसमें जो मैं थोड़ा बहुत डिस्कस करूंगा वो करूंगा डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट के विषय में। लिखा एक इन्वेस्टर है जिन्होंने तीन सौ यूनिट्स परचेस किया। सर कब परचेस किया? इकतीस दिसंबर दो हज़ार नौ को बारह रुपए पच्चीस पैसे के हिसाब से। एज ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार दस, सर ठीक एक साल बाद, हम्म, एक रुपए पच्चीस पैसे डिविडेंड के रूप में मिला और एक रुपए कैपिटल गेन के रूप में मिला।
आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बताना है अगर एनएवी तेरह रुपए होता है तो। तो sir change in NAV, NAV कहाँ था यार, ये change in NAV, change in NAV plus dividend income and capital gain income divided by opening NAV. Sir ये क्या निकला, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, या इसी को क्या बोलते हैं, होल्डिंग पीरियड रिटर्न। और यही क्या एनुअलाइज्ड रिटर्न है? हाँ, क्योंकि एक साल तक होल्ड किया था। लेकिन ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, point number two, this is dividend reinvestment plan. सुनना ध्यान से। ओके सर, हम तैयार हैं। The return on the investment as on 31 दिसंबर 2010, ये इंपॉर्टेंट है। If all dividends and capital gains distribution are reinvested into additional units of the fund at बारह रुपए पचास पैसे पर यूनिट। सर क्या कहना चाहता है? बोले भाई साहब यहां हमने 300 यूनिट्स खरीदा था, कितने के हिसाब से, बारह रुपए पच्चीस पैसे के हिसाब से। तो कितना पैसा इन्वेस्ट किया था, 300 इंटू बारह रुपए पच्चीस पैसे। तो सर हमने यहाँ जो इन्वेस्ट किया था वो किया था 3675। सर बीच में डिविडेंड भी तो मिला, यस, कौन कौन सा डिविडेंड और कैपिटल, सर दो रुपए पच्चीस पैसे मिला एक यूनिट पे, दो रुपए पच्चीस पैसे दोनों मिलाकर, तो 300 यूनिट पे सर हमको 675 मिला। पर भाई साहब 675 का करा क्या आपने? सर हमने उसका और यूनिट्स खरीदा, कितने के हिसाब से वो दिया है, बारह रुपए पचास पैसे के हिसाब से हमने और यूनिट्स खरीदा। तो अब हमारे पास टोटल यूनिट्स कितनी आ गई, 54। हमारे पास कुछ पैसा आया कि नहीं आया सर? हमारे पास यूनिट्स आई है। और फिर 31 दिसंबर को तीन सौ चौवन, तीन सौ, थ्री हंड्रेड यूनिट्स ये था, 54 ये हो गया था, 354 यूनिट्स कितने के हिसाब से बेच दिया, three fifty four, three fifty, three fifty four into thirteen. Sir बेचने से 4602 आ गया। बताओ शुरू में कितना पैसा लगा था? सर इतना। सर बीच में कुछ पैसा मिला क्या? कुछ नहीं मिला, लास्ट में हमको इतना मिला। बताइए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट सिंपल है, 4602 minus 3675 divided by 3675 into 100। Okay sir ये बात है, यस 25.22% अच्छा क्वेश्चन है, पर क्योंकि यार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वहां तो मैं अलग से करवाऊंगा ही आपको एमसीक्यूज, तो सर इसको एलडीआर में जरूरत नहीं है, इसको भी एलडीआर में डालने का। अगर ऐसे क्वेश्चन एलडीआर में डालोगे तो फिर कैसे चलेगा? सर क्वेश्चन नंबर 13, ये मुझे समझ में नहीं आता कि आईसीएआई ऐसा कर क्यों रहा है, ये रिपीट क्वेश्चन क्यों डाल रहा है, फिगर चेंज कर दिया। बताओ ये क्वेश्चन, इसमें मैं आपको क्या करवाऊं? हालांकि आपके टीवाई के फाइव एट पॉइंट टू टू है, पर रिपीट करना है कर लो।
सर ये, ये तो एग्जाम का है, इसको कट कर देते कि सर कट कर दो, जरूरत नहीं है। सर इसको भी कट कर दीजिए, हाँ कट कर दीजिए, एग्जाम का क्वेश्चन है, कट कर दीजिए। ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन नंबर टेन, बेहतरीन क्वेश्चन। सर क्या एलडीआर में डालोगे? पक्का डालूँगा, एलडीआर, ये वाला क्वेश्चन मुझे डालना ही पड़ेगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन। पढ़े। The following particulars relating to Vishnu fund scheme, NAV important है, ठीक है, और रिटर्न तो साथ साथ चल रहा है। ओके सर, है क्या क्या बोले हमने कुछ इन्वेस्टमेंट किया। सर ये इंफॉर्मेशन कब की? कहीं भी एक अप्रैल ऐसा कुछ लिखा नहीं है और ये नहीं बोला, मतलब सर ये इंफॉर्मेशन उस दिन की ही होगी जिस दिन एनएवी निकालना है। हाँ जी, हालाँकि उस दिन की मार्केट वैल्यू नहीं दिया रहेगा, कॉस्ट दिया रहेगा तो हम मार्केट वैल्यू निकाल ही लेंगे। सर शेयर्स कॉस्ट दिया है, ठीक है, pharmaceutical company, construction company, service sector, IT company, real estate, ठीक है, इतना इतना है। और सर बॉन्ड्स में इन्वेस्ट किया है, लिस्टेड बॉन्ड, अनलिस्टेड बॉन्ड, ठीक है। नंबर ऑफ यूनिट्स दिया है, एक्सपेंसेस पेएबल दिया है, cash and cash equivalent, sir कब का है? जिस दिन की इंफॉर्मेशन है उसी दिन का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। और market expectation on listed bonds दिया है, ठीक है, ये यही वाली चीज है जो आपको समझानी इस क्वेश्चन में। अच्छा है, आगे बढ़े, और भी कुछ इंफॉर्मेशन दिया है। बोले फार्मा, जिस दिन हमने फार्मास्यूटिकल कंपनी के फार्मास्यूटिकल कंपनी के, अ, शेयर्स खरीदा था उस दिन इंडेक्स ये था, और जब हम वैल्यूएशन कर रहे हैं उस दिन इंडेक्स ये था। तो सर इन सब की मदद से हम हर एक कंपनी का कॉस्ट दिया है तो वैल्यू तो निकाल ही सकते हैं, वही इन्होंने किया है। तो सर इनमें कोई दिक्कत है कि इनमें कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक कोई दिक्कत। ओके सर, अच्छा सर ये जो लिखा है fund has incurred the following expenses, बहुत सारे बच्चों का यहाँ दिक्कत है। बच्चों का कहना है sir fund has incurred the following expenses, इसका मतलब सर ये एक्सपेंसेस इनकर्ड हुए हैं। हाँ, तो उनका कहना है कि सर कैश में से माइनस होना चाहिए। कैश कितना दिया है सर? कैश दिया 1.5 करोड़, तो इसमें से ये खर्चे 1.5 करोड़ मतलब 150 लाख, देख लूँ क्या, 1.5 इंटू 100, 150 लाख। तो बच्चों का कहना है सर इस ये माइनस होना चाहिए। भाई कैसे माइनस होना चाहिए, 150 लाख ही है। अगर आप कह रहे हो कि ये पैड हो चुके हैं, अगर पैड हो, इसमें से पैड करना, 150 लाख में से पैड करना, कहाँ से पैड करोगे?
तो बेकार बात है। फिर कुछ बच्चों का कहना है सर ये एक्सपेंसेस पेबल हो सकते हैं, एक्सपेंसेस पेबल हो सकते हैं। तो भाई एक्सपेंसेस पेबल हो सकते हैं तो ये एक्सपेंसेस पेबल दिया है ना यार 3 पॉइंट, अगर ये दिया है और अलग से आप कह रहे हो कि एक्सपेंसेस पेबल है तो बेकार की बात है। तो सर ये एक्सपेंसेस का क्या यूज है? कोई यूज नहीं है, जबरदस्ती दे रखा है। और यूज है तो कहाँ है वो मैं आपको समझा दूँगा, ठीक है। इन एक्सपेंसेस का यूज एनएवी कैलकुलेशन में नहीं है, कैश में से माइनस नहीं करेंगे, एक्सपेंसेस पेबल ऑलरेडी दिया हुआ है। कुछ बच्चे और जुगाड़ लगाते हैं, देखते 3.5 है कि नहीं, 480 प्लस 150 प्लस 38, ओहो 3 पॉइंट, बेकार बात नहीं करो, इनका कोई यूज नहीं है, ठीक है। तो सर हाँ सर इन कंपनी का तो वैल्यू हो गया, इसका वैल्यू कैसे निकालेंगे? इसका वैल्यू सिंपल है, बताओ आपके पास जो लिस्टेड बॉन्ड्स है उसका फेस वैल्यू कितना है? सर 12 करोड़। और 12 करोड़, बारह, बारह करोड़ कैसे आया, 12 कैसे आया सर? 8000 इंटू 15,000, सर 12 करोड़, ठीक है 12 करोड़। 12 करोड़ पे आपको 14% इंटरेस्ट देना है, मानते हो? यस सर। सर 12 का 14%, सर 1.68 सीआर, और मैं मान के चल रहा हूँ वन इन बॉन्ड्स को अगर मैंने खरीदा है तो 1.68 सीआर जो मुझे इंटरेस्ट मिलेगा वो परपेचुअल मिलेगा, यस। और डिस्काउंटिंग करेंगे सिमिलर बॉन्ड से तो डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे 8.842%। कॉन्सेप्ट यही है, बाकी यूनिटरी मेथड से आपको करना है कर सकते। तो सर 1.68 डिवाइडेड बाय 8.842% इज, तो सर ये 19 करोड़ आएगा, 19 करोड़, ओके। और अनलिस्टेड बॉन्ड का शायद 7 है, अनलिस्टेड बॉन्ड के विषय में कुछ बोला है क्या? अनलिस्टेड बॉन्ड्स के विषय में कुछ नहीं बोला है, तो जोखिम त्यों ले लिया 7। और कैश तो हमारा निकला, एक्सपेंसेस पेबल है, तो सर ये आ गया 415, नेट एसेट्स आ गए। और सर जो नेट एसेट्स आया divided by number of units दिया हुआ है, तो जो आ गया वो आ गया एनएवी, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। बच्चों को बस दिक्कत आई थी एक्सपेंसेस पेबल में, इन एक्सपेंसेस में, पर कोई दिक्कत नहीं। सर पहला net, net asset value of fund ये है सर, दूसरा एनएवी पर यूनिट ये निकल गया, दोनों निकल गए। मैंने एलडीआर में डाला इस क्वेश्चन को, ठीक है, ओके सर। आगे चले, पॉइंट नंबर 3 क्या बोल रहा है, if the period of consideration is 2 years, ठीक है, बोले टोटल पीरियड जो है ना, जो हमने होल्ड कर रखा है ये 2 साल का है, and fund has distributed 3 per unit as cash dividend, NAV निकालना है, नेट रिटर्न निकालना। आप ध्यान से समझना इस बात को।
सर बीच में यहाँ का, यस सर बीच में क्या दिया है, यहाँ का एनएवी और यहाँ का एनएवी, ठीक है। ये टोटल पीरियड कितना है, दो साल। और बीच में सर ये यूनिट होल्डर है तो इसको डिविडेंड के रूप में भी मिला होगा तीन रुपए पर यूनिट पर ईयर, तो सर टोटल मिलाकर छह रुपए मिला होगा दो साल में, यस। और सर यहाँ का दो साल बाद का एनएवी तो अभी हमने निकाला, कितना निकला, ninety eight point nine seven. हाँ बोलो। हाँ सर ये कैश कब का दिया है, लास्ट का दिया है ना भाई, कैश से कोई मतलब नहीं। सर ये, ये जो डिविडेंड है, सुना सुनो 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 सर, ये जो डिविडेंड है ये कहाँ गया कैश, ये 1.5 में से माइनस करेंगे ना, क्यों करेंगे, पैड हो चुका है, ये लास्ट का क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है, प्लीज इसमें से डिविडेंड माइनस मत कर देना। ओके सर, तो सर ये है यूनिट होल्डर, इसने का इसका यहाँ एन ए, इस यहाँ यूनिट्स खरीदा होगा, दो साल हो गए, और कितना छह रुपए डिविडेंड का भी मिला लास्ट का एनएवी। यहाँ कितने में खरीदा है, यहाँ का एनएवी का हमको पता लग जाए, और यहाँ का एनएवी उन्होंने क्या निकाला, बोले जो कॉस्ट है ना वही ले लिया, ये वाला कॉस्ट ले लिया, ठीक है, और सर ये वाला कॉस्ट ले लिया, ठीक है, divided by number of units कर दिया। चेक करो अच्छे से, मतलब इक्विटी कॉस्ट ले लिया, bonds sir expenses payable last के है, दो साल बाद के है सर, कैश दो साल बाद का, ओपनिंग कैश कितना था, नहीं था, जीरो, तो ना ओपनिंग कैश था नहीं, तो सर उस समय जब यूनिट्स खरीदा तो कितने के, 54.52 का, बीच में कैश आया होगा किसके पास सर, म्यूचुअल फंड, उन्होंने डिविडेंड भी दिया, ठीक है, तीन रुपए एक साल का, तो दो साल का छह रुपए। Change in NAV plus income divided by opening NAV into hundred. Sir ये कहां से आया, ये मैंने वहां से लिखा जो स्टेटमेंट दिया ना कॉस्ट, वो वाला लिया, इंटू हंड्रेड, तो ये आ गया 92.53% और ये दो साल का तो एक साल का आ गया 46.265%। एग्जाम का क्वेश्चन है भाई। सर इसमें बच्चों को कहाँ कहाँ दिक्कत हो रही, इसमें बच्चों को बहुत सारी दिक्कत हुई है इस क्वेश्चन में। कुछ लोग तो मेरी बात भी मानने को तैयार नहीं कि नहीं सर ऐसे थोड़ी नहीं होता, कैश तो रहा होगा। मेरी बात आप खुद आराम से, रात का टाइम है, आराम से सोचना कि क्या होना। सर अभी तक बस एक बात समझ में नहीं आई। अच्छा कुछ बच्चों का कहना है सर सुनो एक्सपेंसेस है ना, हाँ तो सर एक्सपेंसेस फिर तो यार बीच में कैश आया होगा, बीच में कैश आया होगा तो एक्सपेंसेस पे ऐड हुआ होगा। सर ये एक्सपेंसेस क्यों दिया है ये समझ में नहीं आ रहा। बेटे ये एक्सपेंसेस सिर्फ एक वजह से दिया है, आप किससे एक्सपेंसेस रेशियो मांग रहा है, बस इस वजह से।
सर एक्सपेंसेस रेशियो क्या होता है और क्यों निकाला जाता है? म्यूचुअल फंड में हम पैसा लगाते हैं तो हम ये पता करने की कोशिश करते हैं कि यार कौन सा म्यूचुअल फंड कितना खर्चा कर रहा है। अगर खर्च ज़्यादा है तो ऐसे म्यूचुअल फंड में पैसा नहीं लगाएँगे। हम देखेंगे कि एक एनएवी के पीछे, एक यूनिट की वैल्यू के पीछे हर एक यूनिट पे खर्चा कितना होता है। अच्छा सर, क्या आप पर यूनिट एक्सपेंसेस निकाल सकते हो? निकाल सकते हैं सर। और इन्होंने निकाला पर यूनिट एक्सपेंसेस, ये लैक्स में दिया तो ये भी लैक्स में, तो सर आ गया 1.590 एक यूनिट के पीछे। सर तो एनएवी कौन सा वाला लेना, ओपनिंग प्लस क्लोजिंग किया मैंने, एवरेज एनएवी। तो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं भाई कि एक यूनिट जिसका वैल्यू है 76.745, उसके पीछे 1.59, एक रुपया उनसठ पैसा खर्चा करते। परसेंटेज में बता दो, और परसेंटेज में बताया 2% का खर्चा होता है, 2% के आसपास, दो साल का, दो साल का ये, तो एक साल का कितना 1.035। This is expenses ratio. और ये बताने की कोशिश कर रहा हूं मैं कि देखो भैया कितना परसेंटेज का खर्चा होता है एक रुपए के पीछे, ये रेशियो मैंने इसीलिए लगाया। ठीक है सर, दैट्स इट। क्वेश्चन अच्छा है, बाकी यार बहुत ज्यादा डिटेल में तो समझा नहीं सकता सर। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया था, पर पहले आया था। सुनो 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 बच्चों, सुनो सुनो सुनो, काम की बात। ये क्वेश्चन भी आया था। ये क्वेश्चन कब आया था सर एग्जाम में? मई 2019, जो कि गलत आया था, जो कि गलत आया था। फिर जो अभी मैंने क्वेश्चन करवाया ना, ये कब आया था सर? जो आपने अभी क्वेश्चन करवाया, ये क्वेश्चन आया था यहाँ मई 2019 गलती से लिखा हुआ है। ओके सर, दोनों क्वेश्चन एक बार कैसे आ सकते, कहीं ना कहीं गड़बड़ है, पर मैं आपको बता रहा हूँ जो दूसरा क्वेश्चन है वो बाद में आया था, ये वाला क्वेश्चन गलत आया था एग्जाम में। ओके, गलती क्या थी? 8000 इंटू पंद्रह हजार जब कर रहे हो ना, तो सर यहाँ 12 आना चाहिए ना, यहाँ 24 क्यों है? ये गलती हो गई इंस्टीट्यूट, और उन्होंने 24 के हिसाब से ही काम कर दिया, ये गलती थी। ओके सर, तो सर इसको अभी हम इग्नोर कर दीजिए, कर दीजिए, आपको सही दिया रहेगा। ओके, दूसरा भाई साहब एक्सपेंसेस तो दिया था इस क्वेश्चन में, पर आपसे एक्सपेंसेस रेशियो नहीं मांगा था, तो बच्चे और कंफ्यूज हो गए, यार एक्सपेंसेस रेशियो नहीं मांगा है, क्या करना है? कुछ इन एक्सपेंसेस का कुछ नहीं करना था इस क्वेश्चन में। सर यार ये तो बहुत गलत बात है, एक्सपेंसेस रेशियो मांगता तो अलग बात है, पर इस क्वेश्चन का कुछ भी नहीं करना। ठीक है, ओके सर, तो वो वाला क्वेश्चन एलडीआर में डाला, ये क्वेश्चन गड़बड़ है तो प्लीज इसको भूल जाओ इस क्वेश्चन को।
ओके, क्वेश्चन नंबर 14 सर, ये भी टी वाई के 6 पेज नंबर 8.22 पढ़े एक बार। हाँ sir, The following information is extracted from study mutual fund scheme. Asset value at the beginning of the month. Sir ये बिगिनिंग एनएवी दिया है। सर एनुअलाइज रिटर्न है 15%, ये माइनस नहीं है, है ना, एनुअलाइज रिटर्न है 15% और कैपिटल गेन और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन दे, ये दो दिया है। Calculate the month end NAV. Sir closing NAV मांग रहा है, तो क्लोजिंग एनएवी को हम एक्स मान लेते हैं। हमें रिटर्न दे दिया पर रिटर्न है एनुअलाइज, तो हमको देखना पड़ेगा कितने मंथ के लिए होल्ड किया था, होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालना पड़ेगा। आ, कहीं ना सर मंथ का दिया है, एक महीने के लिए होल्ड किया है पर रिटर्न तो एनुअलाइज दिया है, बात समझ रहे हो ना आप। तो पहले इसका मैंने होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल लिया, एक महीने का रिटर्न 15% है, 12 महीने का तो एक महीने का रिटर्न। अब होल्डिंग पीरियड रिटर्न का तो फॉर्मूला हमको मालूम है, चेंज इन एनएवी इनकम और ओपनिंग एनएवी। और चेंज इन एनएवी कैसे निकलता sir, holding period return into 100 ना करके मैंने यहाँ पॉइंट में लिखा, परसेंटेज नहीं लिखा। अगर मैं परसेंटेज लिखता 1.25 तो उधर इंटू 100 लगाना पड़ता। ठीक है सर, इतना मैथ्स हमको आता है। और क्लोजिंग एनएवी को ले लिया मैंने एक्स, ओपनिंग एनएवी दिया है और 0.82 क्या है, ये दोनों मिलाकर और डिवाइडेड बाय ओपनिंग एनएवी, इसको सॉल्व किया तो आंसर आ गया 65.78 किस्मत से। और ओपनिंग एनएवी कितना था, 65.78। बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे ना यहीं पेन रुक गए उनका कि यार कैसे बराबर कैसे आ सकता, आ गया। और दूसरा बोला कमेंट कीजिए, और कमेंट में मालूम क्या है, क्या किया उन्होंने, नो चेंज इन एनएवी। Okay sir, आगे चले। क्वेश्चन नंबर 15, टी वाई के 10, पेज नंबर 8.24। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए। Mister A has invested 3 mutual fund scheme as per detail below. Okay sir, पढ़े जी। Mutual fund A, mutual fund B, mutual fund C, ये आपके में मिलेगा टी वाई के 10 पेज नंबर 8.24। डेट ऑफ इन्वेस्टमेंट दिया है 1 दिसंबर, 1 1 और 1 मार्च। अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट दिया 50,000, 1,50,000। एनएवी एंट्री डेट को दे रखा है, मतलब सर बिगिनिंग एनएवी हो गया। और sir dividend received up to 31 मार्च 2010, ठीक है sir, dividend, dividend per unit नहीं दिया भाई साहब, डिविडेंड टोटल में दिया। और सर क्लोजिंग एनएवी दे दिया है। ओके, और आपको इफेक्टिव यील्ड निकालना, हालाँकि इफेक्टिव यील्ड का कुछ और ही होता है, पर आपको सीधी सी बात है म्यूचुअल फंड में कोई इफेक्टिव यील्ड नहीं होता, आपको एनुअल रिटर्न निकालना है, बस बात खत्म, annual return per annum basis पे।
सर तो कैसे करना है? कुछ नहीं, change in NAV plus dividend. एक तरीका है कि सर ये 950 को नंबर ऑफ यूनिट्स से डिवाइड कर देते, 950 को नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर देते हैं तो डिविडेंड पर यूनिट निकल जाएगा और फिर हमारा एचपीआर आ जाएगा, होल्डिंग पीरियड रिटर्न, और फिर हम एनुअलाइज रिटर्न निकाल सकते हैं। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका है कि क्यों ना सभी चीज टोटल में कर दिया जाए। देखो शुरू में कितना पैसा लगा है ये तो टोटल में दिया है, और सर डिविडेंड इनकम ये भी टोटल में दिया है। नंबर ऑफ यूनिट्स निकाल के हम इससे मल्टीप्लाई कर दे तो सब टोटल में आ जाएगा। ये तो आप पर यूनिट बेसिस पे कर दीजिए या तो टोटल में कर लीजिए। तो सर हम टोटल में कर लेते हैं। हम क्या करते हैं, पचास हजार रुपया इन्वेस्टमेंट है डिवाइडेड बाय एनएवी, तो नंबर ऑफ यूनिट्स आएगा, और जो नंबर ऑफ यूनिट्स आएगा उसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो सब हमको टोटल में मिल जाएगा। सर दिखाओ एक बार, दिखा रहा हूँ, ये दिख रहा है आपको क्वेश्चन। देखो mutual fund A B C कितना है सर, पचास हजार रुपये। मैं एक ही बात कर रहा हूँ, आप समझ जाओगे। सर पचास हजार रुपये कितने के हिसाब से था सर, दस रुपये पचास पैसे के हिसाब से खरीदा होगा, तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया। यस सर। और डिविडेंड कितना है, नौ सौ पचास, ये टोटल में रहने दो। अब सवाल है फोर सेवन सिक्स इतना यूनिट्स था और क्लोजिंग हो गया दस रुपये चालीस पैसे, तो आपकी यूनिट्स की वैल्यू कितनी आई सर, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ गया। यहाँ तक ठीक है। अब सवाल ये है कि कितने दिनों के लिए इन्वेस्टमेंट करा। वैसे तो यार मैं ना सीधी सी बात कर रहा हूँ, ये मैं मंथ में काम कर सकता हूँ, पर आईसीएआई ने इस टाइप का क्वेश्चन में डेज में कैलकुलेट किया हुआ है सब कुछ, तो डेज में कर। सर किस दिन पैसा लगाया था, एक दिसंबर को, तो वैसे तो दिसंबर के तीस दिन गिनना चाहिए, पर वो पूरे गिन लेता, तो दिसंबर के हो गए इकतीस, जनवरी का कितना हो गया, जनवरी का सर, जनवरी का दिसंबर के बाद जनवरी का इकतीस, फेब का अट्ठाईस और मार्च का, मार्च है ना, हाँ इकतीस मार्च तक सर एक सौ इक्कीस दिन लिया है उन्होंने। यस, एक सौ इक्कीस दिन के लिए इन्वेस्टमेंट किया। अब सबसे पहले एचपीआर निकालेंगे, निकाला इन्होंने फोर नाइन फाइव टोटल में निकाला, माइनस पचास हजार प्लस नौ सौ पचास डिवाइडेड बाय पचास हजार, तो ये क्या निकला मेरा एचपीआर होल्डिंग पीरियड रिटर्न, जो कि कितने दिनों का है सर, एक सौ इक्कीस दिन का, तो तीन सौ पैंसठ दिन का कितना परसेंटेज में निकाल लिया टू पॉइंट एट सिक्स। ऐसे बी का और ऐसे सी का निकाला, ठीक है, ठीक है सर, अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, फिर इंस्टीट्यूट की वही गलती, रिपीट क्वेश्चन है, फिगर भर चेंज है, तो भैया देता क्यों है ऐसे क्वेश्चन। ये आपकी बुक में देखोगे तो टी वाई के इलेवन पेज नंबर eight point two five cut कर सकते हो, आपकी मर्जी।
आ, sir question number eighteen, question number eighteen अच्छा है, और क्योंकि मैंने कहा ना ढाई घंटे से ज़्यादा की क्लास नहीं होगी, तो एक घंटा पंद्रह मिनट में ये हमारा क्वेश्चन हो जाएगा, क्लास ओवर करूंगा, पार्ट वन खत्म हो जाएगा, और सर अगला पार्ट वो भी एक घंटा पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं होगा। सर टी वाई के twelve page number eight point two five पढ़े एक बार, सेम ही तो क्वेश्चन है सर, सेम क्वेश्चन है, कुछ खास बात है। Mister Y has invested three mutual fund as per the following scheme. हमारी बुक में क्या मिलेगा, क्वेश्चन नंबर एटीन पढ़ते हैं। कितना इन्वेस्टमेंट हुआ सर, दो लाख। कितने के हिसाब से, दस रुपये तीस पैसे के हिसाब से। यहाँ डिविडेंड पचास हजार नहीं है, ये डिविडेंड पाँच हजार, ये मिसप्रिंट है प्लीज, ये पाँच हजार। तो डिविडेंड रिसीव कितना हुआ, छः हजार। सर वैसे ही वाला क्वेश्चन है सर, एनएवी दिया हुआ है, पर इन्होंने यहाँ इफेक्टिव यील्ड दे रखा है। इफेक्टिव यील्ड मतलब एनुअलाइज यील्ड दे रखा है nine point six six percentage. एक साल में आपको कितना दिन लेना, तीन सौ पैंसठ दिन। सर ये एलडीआर में डालोगे कि पक्का पक्का ये एलडीआर हो गया भाई हमारा। अच्छा क्वेश्चन है एलडीआर। बोल रहा Mister Y has misplaced the document of his investment, ठीक है, और उन्हें ये नहीं मालूम कि किस दिन इन्वेस्टमेंट किया था हम लोगों ने, आफ्टर असर्टेनिंग the following. उन्हें ये मालूम कि नहीं, ये नहीं पता कि किस दिन इन्वेस्टमेंट किया, कोई बात नहीं, सोचेंगे किस दिन किया था। सबसे पहले मांग क्या रहा, वन बाय वन काम करो, आपसे ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो सबसे पहले मांग रहा number of units in each scheme, number of units, कितना यूनिट्स खरीदा सर, दो लाख रुपए लगाया था दस रुपए तीस पैसे के हिसाब से, तो नंबर ऑफ यूनिट्स तो कोई भी बच्चा भी बता देगा। यस, तो पहले पॉइंट में तो कुछ था ही नहीं। उसके बाद क्या मांगा सर, टोटल एनएवी मांग रहा है। अब यहां दिक्कत है, टोटल एनएवी का मतलब मुझे क्या लग रहा था पता है, टोटल एनएवी क्या होता है, तो मुझे ये लग रहा था सर ये जो नंबर ऑफ यूनिट्स है ये एनएवी है दस रुपए पच्चीस पैसे, यस, तो सर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये टोटल एनएवी बोल सकते हैं। नहीं, उन्होंने कहा ऐसे नहीं है, टोटल एनएवी का मतलब मिस्टर वाई ने जितने भी स्कीम में पैसा लगाया है सबकी टोटल एनएवी, और वो भी कब की, क्लोजिंग डेट की, मतलब नंबर ऑफ यूनिट्स इनटू दस रुपए पच्चीस पैसे, number of units into sir दस रुपए, और नंबर ऑफ यूनिट्स इनटू दस रुपए बीस पैसे। इस तरह से इसको नाम दिया उन्होंने टोटल एनएवी, करेक्ट। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, टोटल यील्ड। तो टोटल यील्ड मतलब टोटल रिटर्न, वो कैसे निकाला है? उन्होंने कहा टोटल का मतलब क्या है? टोटल का मतलब सब मिलाकर। तो भैया सब मिलाकर पैसा कितना लगाया था? बोले सब मिलाकर हमने पैसा लगाया था इतना, दो और दो चार और चार आठ लाख रुपए लगाया। ओके, और डिविडेंड टोटल मिलाकर कितना हो गया? छह और पांच ग्यारह हजार रुपए डिविडेंड। और ये सब कितना आ गया सर? ये आ गया क्लोजिंग। तो चेंज इन इतना लगाया था इतना मिला और डिविडेंड भी तो मिला, उसको उन्होंने कन्वर्ट किया। दिस माइनस आठ लाख प्लस ग्यारह हजार आठ लाख, तो सर one point two six percent ये टोटल रिटर्न है, होल्डिंग पीरियड रिटर्न है सबका मिलाकर। अब सबसे इंपॉर्टेंट काम, ये वाला इंपॉर्टेंट है भाई, number of days investment held, कितने दिनों के लिए इन्वेस्टमेंट हेल्ड किया है, नंबर ऑफ डेज। आराम से सोचिए सर। देखो ये तो दिया है नाइन पॉइंट सिक्स सिक्स, पर ये एनुअल रिटर्न है बिल्कुल। तो सर पिछला क्वेश्चन का रेफरेंस ले क्या? हाँ लेते हैं ना सर। देखो ना सर, ये एनुअल रिटर्न है, ये दिया है सर उसने, हाँ ये दिया है, और हमको ये नहीं मालूम एक्चुअल, इसको एक्स ले लेते हैं ना सर, हो गया काम। ये दिया है, इसको एक्स ले लेते हैं, बाकी सब तो मालूम है, काम हो जाएगा। देखते हैं, ध्यान से देखो, ये वाला क्वेश्चन है ना। हाँ सर, तो म्यूचुअल फंड एक्स की बात करते हैं, म्यूचुअल फंड एक्स की, म्यूचुअल फंड एक्स का सबसे पहले मैंने होल्डिंग रिटर्न, मैंने स्टेप बाय स्टेप किया, आप सीधा भी कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला। मुझे नहीं मालूम कि कितने पीरियड के लिए होल्ड किया, पर मैंने होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला, ठीक है सर। और होल्डिंग पीरियड रिटर्न के लिए सिर्फ पहले म्यूचुअल फंड एक्स की बात कर रहा हूँ सर। इतना पैसा लास्ट का है एनएवी, बिल्कुल सर। लगाया कितना था, अगर एक, एक ही एक्स की बात करूँ सर, दो लाख लगाया था, और डिविडेंड कितना है सर, डिविडेंड है छः हज़ार रुपये। तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न तो निकल जाएगा, पर कितने पीरियड के लिए होल्ड किया वो नहीं मालूम। तो ठीक है, वो आपने निकाल लिया, वो आ गया two point five one, two point five one four five. आपको पता है एनुअल रिटर्न कैसे निकालते हैं? यस सर, दिस कितने दिनों के लिए, इंटू तीन सौ पैंसठ, तो एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, और एक्स का वैल्यू कितना आ गया, नाइन्टी फाइव डेज। ठीक है सर। अब कभी-कभी वो और क्या पूछता है मालूम है क्वेश्चन में, बताओ किस दिन इन्वेस्टमेंट किया था। सर नाइन्टी फाइव डेज पहले इन्वेस्टमेंट किया होगा ना, मतलब सर मार्च है ना, इकतीस मार्च।
उससे पहले इन्वेस्टमेंट किया होगा 95 डेज पहले, तो कैसे निकालोगे सर? मार्च का पूरा 31 ले लेते हैं, उससे पहले दिसंबर का भी 31 ले लेते हैं, और सर नवंबर का हम 30 ले लेते हैं। मार्च नवंबर कहाँ पहुंच गए सर? मार्च हो गया, फेब का 28, सॉरी बैक में जाना है, 21, 28 और जनवरी का 31। अब कौन सा मंथ आ गया? दिसंबर। क्या 95 हो चुके हैं सर? 31 प्लस 28 प्लस 31, सर 90 हो गया, 5 दिन और माइनस कर दो तो सर दिसंबर में आपने 26 तारीख को इन्वेस्टमेंट किया होगा, बाकी डेज गिन लेना आप। तो डेट ऑफ इन्वेस्टमेंट भी पूछ सकता है आपसे, ये इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट, प्लीज अच्छे से करवाया हूं मैंने इसको बहुत अच्छे से। ऐसी बाकी का भी आप निकाल लो। ठीक इसी तरह से है क्वेश्चन नंबर 19, कट कर दो, काम का नहीं है। और अब ये वाले क्वेश्चन है जो कल करेंगे। It means अगर मैं कहूँ क्या 50-60% हमारा कंप्लीट हो गया म्यूचुअल फंड, ठीक है सर। एक साथ क्यों नहीं करवाते? नहीं करवाता, मैं भी जानता हूँ कि यार एक टाइम के बाद ना आपसे भी झेला नहीं जाएगा, यहाँ तक कर लिया, कल हम यहीं से आगे चलेंगे तो एक घंटे एक सवा घंटे में ये भी खत्म हो जाएगा, म्यूचुअल फंड खत्म, जैसा कि टारगेट था। और कल शाम को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लाइव क्लासेस हो, जिसमें हम म्यूचुअल फंड नहीं करेंगे, म्यूचुअल फंड अभी आराम से कर लो। अ, मतलब सर म्यूचुअल फंड कल सुबह डल जाएगा कि यस, तो कल शाम को हम, अ, पहले पोर्टफोलियो खत्म करेंगे, एमसीक्यूज लाइव रहेगा, एक घंटे का रहेगा पर लाइव रहेगा, और सर उसके बाद अगले दिन म्यूचुअल फंड का एमसीक्यूज, ठीक, और संडे को टेस्ट खत्म, दैट्स इट। ओके बाय, कल मिलते हैं अगले पार्ट में, यहाँ से स्टार्ट करेंगे सनमन म्यूचुअल फंड से। Okay sir, thank you so much, bye bye.